नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। 2023 की आप सबको दिली मुबारकबाद। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति, राजनीति क्या दिशा लेगी, क्या रंग अख्तियार करेगी, इसका उदाहरण हमें देखने को मिलने लग गया है। आज आपके साथ इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे दो अहम खबरों पर। पहली खबर लातिन अमेरिका से, लातिन अमेरिका का देश Brazil, जहाँ पर तीसरी बार राष्ट्रपति बने Lula. जी हाँ, Lula अंततः पदभार ग्रहण करते हैं और एक नए ढंग की घोषणा करते हैं, नए दिशा में Brazil को ले जाने की घोषणा करते हैं। और हम सबने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि उनका कार्यक्रम कितना रंग बिरंगा था, कितने बड़े पैमाने पर जोश था कि बोल्सोनारो अंततः बाहर गए। और दूसरी अहम खबर वेस्ट एशिया के कुछ अहम देशों के साथ आने को लेकर है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सीरिया, तुर्की और रूस एक साथ मिल बैठकर बात करने के लिए तैयार हो रहे हैं। दो अहम बैठकें हो चुकी हैं और तीसरी अहम बैठक जनवरी के अंत तक होनी है। आखिर क्या गुल खिलेगा, क्या अमेरिका के वर्चस्व को चुनौती दे पाएँगे ये सारे समीकरण, इन पर हम बात करेंगे Prabir Purkayastha से। Prabir, 2023 में जो सबसे बड़ी खबर आई है और सबसे खूबसूरत तस्वीरें आई हैं वो लातिन अमेरिकी देश Brazil से आई हैं। Brazil में Lula तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं, 77 साल के हैं और उनका जो पूरा प्रेसिडेंशियल इलेक्शन रहा, बोल्सोनारो को जिस तरह से हराया उन्होंने, कम मार्जिन से हराया, लेकिन जो जीत का जश्न है और जब वो उन्होंने पद ग्रहण किया, जिस पैमाने पे लोग रंगों के साथ भरे हुए थे, तो वो एक दूसरा परिदृश्य लातिन अमेरिका में दिखा रहा था। उनकी जो घोषणाएँ हैं, उनका जो दोबारा आना है, तिबारा आना है, उसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, तो दो पहलू है। एक तो है कि Brazil की अंदरूनी पहलू, जिसमें कोई दो राय नहीं है, एक बहुत बड़ा परिवर्तन का संभावना है, क्योंकि बोल्स-, बोल्सोनारो तीन चीज़ों पे मुख्यतः लोगों के निगाह में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे और देश के स्तर पे भी काफ़ी कमज़ोर कहिए, काफ़ी विपरीतगामी कहिए, उल्टा चलने वाले कहिए, जो भी कहिए। तो उस पर एक तो है कि जो पर्यावरण के बारे में सब, सब कोई कह रहे हैं, इस पे सर्वसम्मति है इस बात पे कि जिस तरह से अमेज़न रेन फॉरेस्ट को उन्होंने खात्मा करने की दिशा में चले, 11% पिछले चार साल में 11% रेन फॉरेस्ट काट दिया, नष्ट कर दिया गया है। तो एक बहुत बड़ा हिस्सा जो जिसको लंग्स ऑफ़ द दुनिया की लंग कहा जाता है हाँ वो फेफड़ा कहा जाता है क्योंकि वो प्रदूषित वातावरण को वो कुछ हद तक उसको कम करता है क्योंकि बहुत बड़ा जंगल का एक कार्बन फिक्सिंग एक भूमिका होता है।
दुनि, हाँ, दुनिया का फेफड़ा है वो। जी। हाँ, जो नक्शे में दिखाई भी दे रहा है कि इतना बड़ा उसका जो रेंज है।
कितना बड़ा उसका इलाका है कहाँ कहाँ कितना ख़त्म हुआ उसका भी कुछ अंदाज़ा हम लगा सकते हैं इससे।
जी।
11 परसेंट चार साल बहुत बड़ी बात होती है, एक रेन फॉरेस्ट इतना बड़ा हज़ारों साल में उगता है तो ये कम बात नहीं है। और इनका जो दृष्टिकोण था कि इसको ख़त्म करके इसको फॉरेस्ट लकड़ी निकाल के ज़मीन में दूसरों को दे देना, प्लांटर्स को, प्लांटेशन को दे देना, ये तो पूरी पूरी तरह से पूंजीवादी दृष्टिकोण बोल्सोनारो की ज़मीन के ऊपर और ख़ास तौर से रेन फॉरेस्ट पे था। दूसरी बात जो अंदरूनी बात जो है कि गरीबी बढ़ा, अमीरी भी बढ़ा, ठीक है ना, खाई बहुत बड़ा है, बड़ी हुई है।
हम्म। दोनों के बीच खाई बहुत बढ़ी, बहुत बढ़ी। हम्म।
तो हर क्राइसिस, इकोनॉमिक क्राइसिस की, कोविड क्राइसिस की पूरी जनता पे पड़ी है और आम जो रिच पॉपुलेशन है, जो अमीर पॉपुलेशन, उस पर नहीं पड़ा। तो ये दायरा बढ़ा है पिछले सालों में। और तीसरी बात जो है कोविड नाइन्टीन को लेकर जो एक बहुत बड़ा असंतोष बोल्सोनारो को एक हिसाब से बुचर जो लोग कहते थे,
हम्म। जिस तरह से उन्होंने अवैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाया कोरोना के समय।
ट्रंप पर वो एक ही समझ थे दोनों का, थोड़ा सा फ्लू है और कुछ नहीं है। पर इससे जितना Brazil की जो जितने लोग मरे हैं तो उसमें भी काफ़ी लोग बोल्सोनारो को दोषी ठहराते हैं। पर इसके बावजूद जो आपने कहा कि गैप Lula और इनमें इतना बड़ा नहीं था जो शायद पॉलिसी लेवल पे फेलियर्स की वजह से होना चाहिए था। दूसरी पहलू इसकी है अंतर्राष्ट्रीय, कि अंतर्राष्ट्रीय रोल सिर्फ लैटिन अमेरिका के लिए नहीं, दुनिया के लिए, जो ब्रिक्स दुनिया जो थी <clears throat> सिर्फ अमेरिका जिसको कह के जी सेवन कहते हैं, वो वाकई तो है वो यूरोपीय देश, कुछ चंद कॉलोनियल देश और सेटलर कॉलोनियल देश, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया इसमें शामिल होते हैं।
जी। जी।
वो समझते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानून जो है हम ही तय करेंगे, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ लॉ कुछ नहीं है, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल नहीं है, इंटरनेशनल रूल बेस्ड ऑर्डर हम घोषणा करेंगे। तो उसके खिलाफ ब्रिक्स की जो पहलू थी जिसमें Brazil की एक बहुत बड़ा भूमिका था, तो वो किस तरह से वो इसको फिर अपनाते हैं, क्योंकि Lula के इस जो नेतृत्व में भी ये ये हुआ था, सारा हुआ था
सारा का सारा जो ग्रोथ था, जो विकास था ब्रिक्स का, एक एसर्शन पावर ग्रुप के तौर पे।
ब्रिक्स का। तो तो एक तो आप Shanghai cooperation organisation, BRIC bill belt road initiative के नाम पे यूरेशिया में चल रहा है, और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर में India, Brazil, South Africa, China, Russia को लेके जो एक समन्वय था वो था ख़ास तौर से इकोनॉमिक फ्रंट पे किस दिशा में जाता है देखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये सब चीज़ें मिलकर अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र जो है काफ़ी हद तक बदला रहा है।
तो मतलब एक लातिन अमेरिका का और Brazil का मानचित्र में तब्दीली आई है कि पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में तब्दीली आई और उसका असर निश्चित तौर पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पड़ेगा। एक चीज मैं आपसे जानना चाह रही थी कि इनके मंत्रिमंडल पे काफी चर्चा है। सोलह प्लस पाँच इक्कीस किए हैं, कुछ और अभी होने हैं, और इनमें ग्यारह महिलाएं हैं और ग्यारह महिलाओं में जो दो महिलाओं की सबसे ज्यादा चर्चा है और एक अलग से इन्होंने पूरा कैबिनेट भी बनाया है, वो इंडिजीनियस पीपल, भारत में कहें तो आप मूल निवासियों के लिए एक अलग से पूरा का पूरा विभाग तैयार किया है और एक बहुत बुलंद महिला को उनका लीडर भी बनाया है, उनको कैबिनेट में रखा है। इसी तरह से जो पर्यावरण मंत्री इन्होंने रखा है, जिनकी शुरुआत और बुनियादी पॉलिटिकल पहचान अमेज़न बचाने और खास तौर से बोल्सोनारो जब अमेज़न को काट रहे थे तब एक बहुत बड़े चेहरे के तौर पर खुद उम्मीदवार के तौर पे भी वो रही हैं। इन दो महिलाओं के साथ जो एंट्री हुई है बाकी कुल मिला के ग्यारह महिलाओं की, उसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, बोल्सोनारो का एक बहुत आ, क्या कहेंगे गलत रवैया, गंदा रवैया कहें, वो औरतों के प्रति था। औरतों और इंडिजिनस पीपल दोनों के प्रति उनकी निगाह जो है बहुत ही ख़राब, बहुत ही प्राचीन पंथी कह सकते हैं, बहुत ही राइट विंग कह सकते हैं, जो भी कहना चाहे थी।
बहुत ही पितृसत्तात्मक भी थी।
तो उस उसके जगह पे Lula की ये जो इनिशियल वो चीज़ रही है, इनिशियल जो कदम उठाया उन्होंने, जिसमें मारिन सिल्वा जिसकी आप जिक्र कर रहे थे, एक्टिविस्ट रही है, जिक्र जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट भी रही और उसके पहले, और वो बहुत बड़ा एक्टिविस्ट एनवायरनमेंट के इकोलॉजिकल स्ट्रगल्स को लेके जिसको लोग जानते हैं, तो ये एक अहम कदम ज़रूर है, ख़ास तौर से बोल्सोनारो की जो भूमिका रही, एक पोलराइजिंग भूमिका रही और anti women anti indigenous people जो भूमिका रही, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ सकता है।
जो कदम उठाया उन्होंने, जिनको पर्यावरण मंत्री बनाया उन्होंने,
पर देखिए, मूल जो चीज़ अल्टीमेटली हमें देखना पड़ेगा अर्थनीति पे, लोगों को कैसे उनकी जो कहेंगे आमदनी जो है जो कम हुई है परसेंटेज के तौर पे, उस पर क्या असर Lula ला सकते हैं उससे। और कोविड नाइन्टीन अभी गया नहीं है, वो अभी दुनिया में है, तो इन चीज़ों पर भी देखना पड़ेगा, क्योंकि शॉर्ट टर्म चीज़ इलेक्शन होती है, इन चीज़ों का बहुत असर पड़ता।
जी। और शायद इसीलिए Lula ने सबसे पहले कहा कि वो क्या चीज़ों को अंडू करेंगे, तो उसमें उन्होंने यही कहा है कि भाई जो अर्थव्यवस्था को बैठाया गया उसे ठीक करने की कोशिश करेंगे और शिक्षा की बात की कि शिक्षा में जो खर्चा कम हुआ, स्वास्थ्य में जो खर्चा कम हुआ, और जो बहुत अहम चीज़ है कि साइंस साइंस के बारे में भी उन्होंने कहा कि जिस तरह से खर्चा कम किया था बोल्सोनारो ने, उसे वो अंडू करेंगे, यानी उसे वो वापस लेंगे।
खासतौर से विज्ञान और अमेज़न जुड़ा हुआ है, इसलिए वैज्ञानिकों को भी, वैज्ञानिक Brazil में साफ स्टेटमेंट उनका था कि बोल्सोनारो को नहीं हराएंगे तो हम अपना अमेज़न फॉरेस्ट जिसकी इतनी अहमियत है उसको बचा नहीं पाएंगे, तो बोल्सोनारो को हराएं। ये उनकी एक कैंपेन थी। वैज्ञानिक खास तौर कहीं भी वो politics में उतरते नहीं है, तो यहाँ पर उन्होंने साफ ओपन डिक्लेरेशंस दी थी।
जी, अब हम चलेंगे एक और अहम डेवलपमेंट जो 2023 में होता दिखाई दे रहा है, जिसकी कल्पना शायद 2022 में नहीं थी, वह यह है कि तुर्की और सीरिया आपस में वार्ता शुरू कर रहे हैं। रूस की जमीन पर मीटिंग हुई है और अब आने वाले दिनों में दिखाई देगा कि तीनों देशों के जो विदेश मंत्री हैं वह भी मिलने जा रहे हैं, इस बात का ऐलान हो चुका है। तो ये जो सारा का सारा समीकरण हो रहा है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि सीरिया किस तरह से 2011 से भीषण गृह युद्ध में फंसा हुआ है, अमेरिका की अपनी दिलचस्पी है, अपने हस्तक्षेप हैं। ऐसे में ये जो बैठकें हो रही हैं एक के बाद एक, दो हो चुकी हैं, तीसरी होने वाली है, ये क्या हो रहा है यहाँ पर?
पहले पहले भी इसका जिक्र किया कि वेस्ट एशिया में एक रीअलाइनमेंट जिसे कहे देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये इलाका तेल बहुल इलाका है, बहुत तेल मिलता है, सीरिया में नहीं, उस पर कम ही मिलता है, पर दूसरे इलाकों में काफ़ी तेल, बहुत मुल्क वहाँ पर है या काफ़ी तेल वहाँ पर है, तो इसीलिए वेस्ट एशिया पे वेस्टर्न और ख़ास तौर से अमेरिका कब्जा एक हिसाब से बहुत दिन से थी। सीरिया उस पर नहीं था, क्योंकि सीरिया इसराइल के ख़िलाफ़ संघर्ष करता रहा और सरेंडर नहीं किया था जैसे इजिप्ट ने किया था, दूसरे मुल्कों ने किया था, इसीलिए सीरिया की एक अहमियत थी और ख़ास तौर से इसीलिए वो अमेरिका के कह, कह सकते कुनज़र में भी थी कि इसको कैसे गिराना है।
हम्म।
तो उसका एक समर्थन जो इसके लिए उन्होंने किया था वो इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस कहिए, इस्लामिस्ट फोर्सेस कहिए, जो भी कहिए, आइसिस और इस तरह के शक्तियों को, अलकायदा जैसी शक्तियों को सीरिया में अमेरिका पूरा समर्थन किया था और इसके पीछे टर्की भी था, क्योंकि टर्की आइसिस अलकायदा के साथ डायरेक्ट संबंध जितना नहीं था, पर उसके मुस्लिम ब्रदरहुड के संबंध था और इसीलिए इस इन तरह इस तरह के फोर्सेस को उन्होंने समर्थन किया था, जो कतर, सऊदी अरेबिया में भी नहीं भी किया था।
जी।
तो ये सब मिल के सूर्य सीरिया को, ये नहीं कि सीरिया पर कब्जा करना चाहते, पर सीरिया को तोड़ना चाहते थे।
हाँ, जो कि जो नक्शे में दिखाई भी दे रहा है कि सीरिया के अलग-अलग इलाके किस तरह से अलग लोगों के पास हैं, कहाँ पर किस तरह का युद्ध चल रहा है।
अलग अलग लोग कब्जे में।
और 2011 से सीरिया का पूरा इलाका तकरीबन तबाह है। बड़े पैमाने पे हमने फोटो और खबरें देखी थी कि किस तरह से यहाँ लोग पलायन कर रहे हैं। इसमें जो अहम बात मुझे लगती है प्रबीर, कि जिस तरह से तुर्की ने घंटी बजाई और तुर्की जाकर रूस से कह रहा है कि भाई ये जो कुर्दिश मिलिटेंसिया है या जो उग्र राष्ट्रवाद यहाँ पर है, इस पर अमेरिका की जो वरदहस्त है, इससे उसे मुक्ति चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में होती दिखाई दे रही है, क्योंकि तुर्की और अमेरिका के बीच के जो समझौते हैं, जो एक रिश्ता है, वो दूसरे ढंग का रहा है अभी तक।
कुर्दिश प्रॉब्लम अगर कहे तो काफ़ी पुरानी है इस इलाके में और कुर्दिश प्रॉब्लम की कुर्दों के लिए सबसे बड़ी दुख की बात हमेशा रही है कि उसको दूसरे लोग चलाते हैं, उसको बल देते हैं और जब कहीं कोई क्राइसिस होता है तो भाग जाते हैं उनको छोड़ के। तो यहाँ पर तुर्की के साथ कुर्दिश प्रॉब्लम बहुत पुरानी है। कुर्दिश इलाके जो है अगर उस पर के मानचित्र को देखेंगे तो ईरान, इराक, सीरिया और सबसे बड़ा कुर्दिश एरिया टर्की में है।
जी।
तो इसीलिए टर्की का जो कुर्दिश एरिया वो सबसे अहमियत रखता है। वहाँ पर उनकी डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन इन इलाकों में उन्होंने आज़ादी के संघर्ष करना बहुत पहले से शुरू किया है, किए हैं वो जलान के नेतृत्व में।
हम्म।
तो वो इलाके में अभी भी कुर्दिश फोर्सेस की पॉलिटिकली जो अपने आप को अलग करना चाहते हैं उसकी ताकत है और एक उसका समर्थन इस वक्त मिल रहा था वो इलाके से जहाँ पर कुर्दिश फोर्सेस कुछ हद तक मुक्त हो गए थे, क्योंकि अमेरिका उन्होंने अमेरिका को अमेरिका ने उनको सहारा दिया था, ख़ास तौर से इस्लामिस्ट फोर्स के खिलाफ और सीरियन गवर्नमेंट के खिलाफ, दोनों के खिलाफ। तो ये जो समझौता था जिसके वजह से इन्होंने काफ़ी एक बड़ा इलाका सीरिया में आप देखेंगे काफ़ी बड़ा इलाका कुर्दिश फोर्सेस के पास है कि कुर्दिश उतने हैं नहीं, वो ज़्यादातर अगर इन इलाकों में देखें एक बहुत बड़ा हिस्सा वहाँ पर अरब है, पर नोमैडिक ट्राइब्स की किस्म के हैं।
हम्म। जी।
तो ये जो राजनीति रही है अमेरिका का वो हमेशा रहता है कि आगे बढ़ाओ और पीछे कहाँ जाएंगे, कितना दूर तक जाएंगे वो हमारे ऊपर निर्भर करेगा, पर आप हमारे ऊपर पूरी तरह से निर्भरशील हो। तो ये काफ़ी दिन तक वो इस्लामिस्ट फोर्सेस को सपोर्ट करते रहे, तुर्की भी करता रहा। पर तुर्की इस वक्त उनका जो प्रॉब्लम है कि कुर्दिश प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, ये उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि कुर्दिश प्रॉब्लम उनकी डोमेस्टिक प्रॉब्लम भी है। तो इसके लिए इसराइल एक तो और एक दूसरी प्रॉब्लम देखना चाहिए, जोलान हाइट्स, वहाँ पर इसराइल वहाँ पर अभी भी मौजूद है, पर उस पर आज नहीं जाएंगे।
जी। हम्म। इजराइल वाला। हम्म। इजराइल का कब्जा है।
पर एक कुर्दिश प्रॉब्लम को देखते हुए टर्की की ये सेल्फ इंटरेस्ट है कि इस्लामिस्ट फोर्सेस को जो समर्थन उन्होंने किया है इडलिब इलाके में, देख सकते हैं इडलिब इलाके में उनके इस्लामिस्ट फोर्सेस के पास अभी भी है, उसके पीछे ताकत जो है, मिलिट्री ताकत तुर्की की है, वो साफ साफ वहाँ पर मिलिट्री इंटरवेंशन भी किए हैं। तो उसको देखते हुए सीरिया के इंटरेस्ट में ये है कि वो इलाका उसके पास पूरा आए, तुर्की ये देने के लिए तैयार है जब कुर्दिश प्रॉब्लम उनके लिए कम से कम सीरिया के अंदर ना हो, और उसमें अमेरिका स्पॉइल स्पोर्ट बन सकते हैं, खराब करने की कोशिश करते।
जी जी। खेल खेल खराब कर सकते हैं।
पर अगर इस वक्त सीरिया की मिलिट्री सिचुएशन देखें तो मुझे नहीं लगता तुर्की और सीरिया एक साथ मिलके अगर कुछ करेंगे तो कुर्द कुर्दिश फोर्सेस को बीच बचाव करने के अलावा कुछ रहेगा नहीं। और कुर्दिश फोर्सेस से बहुत पुरानी सीरिया की संबंध रही है कि आप जो ऑटोनॉमी चाहते हो सीरिया के अंदर कर दो, अंदर ले लो, पर बॉर्डर जो है हमारे पास होनी चाहिए, नहीं कि आपके सेल्फ डिटर्मिनेशन अलग देश हम नहीं मान सकते, आप हमारे अंदर जितना ऑटोनॉमी चाहिए ले लो। तो ये संबंध कुर्द के साथ और सीरिया के साथ क्या रहेगी, सीरियन सरकार के साथ क्या रहेगी, वो देखने की बात है।
जी।
पर वो समझौता तभी हो सकता है जो तुर्की हथियार घेर के कहेगा इडलिब पे अंदर हम वहाँ से हट जाएंगे, आप उसको ले लो।
हम्म।
क्योंकि तुर्की तुर्की का सबसे बड़ा और एक प्रॉब्लम क्या है, चार बिलियन सीरियन रेफ्यूजीज उसके वहाँ पर है। जंग जब तक चलेगा वो रीसेटल सीरिया में नहीं हो सकते, वापस नहीं जा सकते। उनको आप स्क्वीज कर सकते हो टर्की के अंदर, उनको कैंप्स में कर सकते हो, उनका सा, सा,
लेकिन तब भी एक हकीकत रहेंगे और अर्थव्यवस्था और तमाम जगहों पे बोझ तो है ही वो।
बिल्कुल, और इसीलिए उनको वापस भेजना टर्की के लिए इस वक्त एक अहम काम है और उनकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी नहीं है, तो इसीलिए उनको इस वक्त रूस की सहारा इसीलिए चाहिए।
और इसमें बड़ा दिलचस्प है कि रूस जो है दोबारा एक केंद्र में आया है, क्योंकि हमें ये भी याद है कि यूक्रेन युद्ध के समय तुर्की ही मध्यस्थता भी कर रहा था जब वहां से अनाज निकालने की बात थी, तो वही तीन लोग आपस में बैठे थे। तो ऐसा लगता है कि इन तमाम इलाके में रूस का जो एक कूटनीतिक बढ़त है इस मामले में भी दिखाई दे रहा है। और अगर जनवरी में जो मुलाकात है, जिसे लोग बता रहे हैं कि 2011 के बाद पहली मुलाकात है इतने उच्च स्तर की, जिसमें मॉस्को भी, मतलब जिसमें रूस भी एक शिरकत करेगा, तो समीकरण कई पैमाने पे बदल सकते हैं।
इसके पहले आस्ताना डायलॉग्स हुआ करता था जिसमें टर्की, रूस और सीरियन सरकार भी उसमें शामिल थे। तो ये मैं समझता हूँ ऐसे जगह पे पहुँच रही है कि यहाँ पर अमेरिका के बिना इन सब चीज़ों को सेटल किया जा रहा है। रूस का खास रोल इसीलिए है कि सीरियन सरकार को बचाने के लिए उन्होंने अपने सामरिक शक्ति इस्तेमाल की थी, हवाई जहाज़ से लेकर मिसाइल्स लेकर और भी समर्थन सीरियन फोर्सेस को, आर्म फोर्सेस को उन्होंने दी थी। तो उनका तो एक खास रोल सीरिया में है ही। पर मुख्य चीज़ मेरे लिए है कि वेस्ट एशिया में धीरे धीरे अमेरिका और कॉलोनियल, कुछ कॉलोनियल पावर्स बैठ के निर्धारित करते थे क्या होगा, कहाँ पर बॉर्डर होगा, कौन
हम्म। नक्शे पर टिक करके और नक्शे पे लाइन लगाकर।
कौन कौन जीतेगा, कौन हारेगा। <laughs> पैसा क्योंकि उनके बैंकों में जमा था तो तेल के सब संबंधित जितने कारोबार होता था उनके बैंकों से होता था। अब वो भी शिफ्ट होना शुरू हुआ क्योंकि चीन सबसे बड़ा खरीदार है इस वक्त तेल की, यूरोप, वेस्टर्न यूरोप, यूरोपियन यूनियन नहीं।
जी।
तो ये सब देखते हुए कि भारसाम्य, राजनीतिक इक्विलिब्रियम जो है वो वो कहीं ना कहीं दूसरे जगह पर जा रही है।
इक्विलिब्रियम।
ये और एक सबक हमें देखने को यही मिल रहा है कि वेस्ट एशिया में जो है स्लो टर्निंग देखने को मिलता है और रूस और टर्की जो कि वेस्ट एशिया के पार्ट नहीं है, टर्की अपने आप को समझता है पार्ट है पर नहीं है, तो उनकी भूमिका यहाँ बड़ा होना स्वाभाविक है क्योंकि एक तो है जियोग्राफी और एक तो है politics, दोनों को देखते हुए ये हमको वी कैन सी, हम देख सकते हैं कि ये हो रहा है लगातार।
जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि 2023 बड़े पैमाने पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खलबली मचाने के लिए तैयार है और इसके दो बड़े चेहरे रूस और चीन और अब Brazil अपनी पूरी दावेदारी पेश कर रहे हैं। और सबसे बड़ा सवाल कि इस दावेदारी के बरक्स जो अमेरिका की सुप्रीमेसी है, जो उसकी पूरी की पूरी तानाशाही रही है, क्या उसे मुकम्मल चुनौती मिल पाएगी? और इससे जुड़ा हुआ सवाल है कि नेटो और यूक्रेन युद्ध जो चल रहा है, जिसे पूरा एक साल हो जाएगा फरवरी में, क्या उसके खात्मे के कोई आसार दिखाई देंगे? इन सब पर हमारे साथ नजर बनाए रखिए, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।